हाई दोस्तों आप देख रहे हैं Guruji's Vlogs और आज हम बात करने वाले हैं Top 10 Best Bike जो यंग्सर और college students के लिए perfect रहेगी जब हम college student और यंग्सर के बात करते हैं दोस्तों budget जो होता है बहुत बड़ा stand करता है तो आज की जो bikes होंगी वो एक से डेड़ला के असपास में होगी अच्छ इस वीडियो को आखर से जुरू देखिए अगर आप प्लान कर रहे हैं बाइक लेने का और ये लिस्ट में से आप अपनी डैडी को जरू कन्वेंस कर सकते हैं कोई भी एक लेने के लिए तो चलिए जानते हैं दोस्तों नमर्ट 10 पे है बजाज पलदर 220F BS6 model इस वीडियो म प्राइज आ रहा है 220CC के फोस्ट्रों ट्विंस पार्क डिटेस इंजन आ जाता जो कि अच्छा कासा आपको मैलेज जो है वो दे देता है टॉप स्पीड जो है 134 के असपास में किलोमेटर पर आवर के सब मिल जाता है मैलेज जो है 35-40 के असपास में अच्छी दे देती है की features अगर highlight करों तो styli semi paired design मिल जाता है clip-on handle bar मिल जाते है आपको fuel injector मिल जाते है लाइब लुक एक्स भी मिल जाते हैं दोस्तों डे टायम रनिंग लैंप्स मिल जाते हैं यह तो होगे की फीचर दो अब इसके प्रो एन कॉंस की बात करें जो कि आपको दियान देना चाहिए जब भी आपको बाइक कर रहे हो दोस्तों प्रोज अगर बात करें तो यहीं प्रेंट अब आपको अच्छी अच्छा एंड दोस्तों पावर को लेके ना थोड़ा से फिंगर पॉंटिंग है और इसमें जो सिक्स दिगेर है अगर वो दे दिया होता तो पावर को और अच्छे से यूटलाइज कर सकते हैं तो यह ही है इसके प्रों कॉंस चली चलते हैं नेक्ट मॉडल के पर दोस्तों नोबर नाइन पर है रोयल इंफिल की बुलेट थ्रुटी सीसी बीसिक्स मॉडलें दोस्तों इसका जो प्राइजिंग है 1.21 से लेके 1.37 लैक्स तक जाता है विकॉस में बुलेट और बुलेट एक्स और इसके के किक स्टार्ट यह सब मॉडल से इसके अंदर आते हैं उसका प्राइजिंग है और दोस्तों सिटी में भी दोस्तों इसको जो की अच्छा है सिटी और हाइवे के लिए चाहिए ऐसे की फीचर की बात की जाए तो रेट्रो क्लासिक लुग मिल जाता है दोस्तों आपको साही नों को टोटली मैश करता है लोन टॉर्क बहुत अच्छा है यह जो कि इंपोर्ण है बाइक करते वक्त नों तो पो यह हैं कि आपको हाई टॉक मिल जाता है और आपको आपको एक रेट्रो लुक और रियल लुक आपको मिल जाता है जो कि अच्छा फील देता है आपको एंड डिस ब्रेक ऑप्शन भी आप बुलेट्स में आ चुके हैं पहले डिस ब्रेक नहीं आता था पहले आपका ड्रम प्रेक्स आते थे एंड कॉंस की बात की जाए तो प्रेटे चलते हैं अपने नेक्स्ट मॉडल के उपर दोस्तों नॉम्बर एट पर है है ही रोका एक्सपल्स टूहंड़ेटी सी बीसिक्स मॉडल है दोस्तों इसको भी एंसरो बहुत ज़्या पसंद कर रहे हैं इसका ऑन रोड अप्रोड लुक के वए से 1.6000 की यह बाइक प्रेमियम लुक मिल जाते हैं आपको एंदोस्तों आपके अंदर इसके अंदर फ्यूल इंजेक्टर है और डिजिटल आपको चन्सोल मिल जाता है जो कि आपको आपको ऑन रोड ऑफ-डोड दोनों पर ही अच्छा ग्रिपिंग आपको देते हैं इसके प्रों और को बाग क है जो कि इंपोर्टिन है फस्तों एंजे मिल रहा है आपको इसमें अच्छी की गई है और कॉंस की बात की जाए दोस्तों तो टॉप स्पीड जो है थोड़ी कम है और प्रोजिंग स्पीड आपको अच्छी नहीं मिल पाती है हलका सा वाइब्रेशन आपको फील होता है बा अच्छी नहीं मिल था जो है वो होता तो हो और आप स्पीड को एक्षिन कर सकते थे अधर्वाइस यह मॉडल बहुत ही अच्छा आपको प्रफॉर्मेंस करेगा आपके डेरी लायक दिली दोस्तों नॉबर 7 पर है के टीम डूक 155cc model यंग्स्टर स्पीड बहुत ही पसंद आता है और दोस्तों प्राइजिंग पड़ता है 1,38,000 में मॉडल पड़ जाती है और 124cc का इंजन आता है सिंगल स्टेंटर 4-stroke 4-wall इंजन आता है जिसका टॉप स्पीड है 120 km पर आवर का एंद दोस्तों एवरेज भी आपको इसमें अच्छा मिल जाता है 42 km पील के असपा आपको फ्रंट प्रोक मिल जाते हैं फुले डिजल निल जाता है दोस्तों और अगर बात करें प्रों कोंस की जो कि इंपोर्टन है तो पार्फुल एंजन मिल रहा है प्रीमियम एक्यूप्मेंट मिल रहे हैं आपको 6-speed gearbox मिल रहा है आपको और गुड परफॉर्मेंस मिल ज जाते हैं आपको लिक्विड गूल इंजन मिल जाती है अब बात करें कॉंस की तो थोड़ा प्राइसिंग जो है हलका साहाई बढ़ जाता है और दोस्तों हाइवे पर उतना अच्छा प्रफॉर्मेंस इसका नहीं है अधर्वाइस यह मॉडल यंग्स्टर्स के लिए सिटी पिक अधर बेस्टों जाता है वैसे में आम अगर इसके एक्ट्रों प्राइस की बात कि आग की जाती है और अगर चुट्रेवन कीलोमेटर पर आवर की स्पीड मिल जाती है टॉपीड इसकी मायलेच वह है 45 46 कंप यह अधर्रों सको मिल जाता है है हाईवे और सिटी में आपको स्लीपर क्लच के साथ में है 6-speed gear और नविचेशन एल सीड इंड़िए लिस्टर में रहा है आपको अपको आपको अलडियोष और टूबलेस टायर का भी मिल रहा है साइट स्टन एंजन कट आफ सविच मिल रहा है दोस्तों रेयल टायर में जो वन पॉटी एंव के वाइट आड़ से जो कि अच्छा लूग देते हैं आपको प्रीमिम लूग देते हैं और अगर आपको यामा का नेटर्क का मालूमी है कि बहुत बड़ा है जिसके वच अच्छे बिल जाती है यामा में जाना जाता है और अच्छा माइलेज भी आपको साथ मिलता है अगर इसके प्रो इन कॉंस की बाद की जाए तो यह भी बेस्ट मॉडल बन जाता है आपके डेली राइडिंग के लिए दोस्तों नमर 5 पे है यामा FZ25 and 25S मॉडल है दोस्तों इसका जो एक शोरूम प्राइस पड़ रहा है 1.53 लाक के आसपास में आपको मिल जाता है दोस्तों 249 CC का इंजन मिल जाता है तो स्टाइलिस्ट मस्कूलर डिजाइन मिल जाता है रिलाइबल इंजन मिल जाता है दोस्तों जो की आमा में माने जाता ही है यह BSS compliance सो टोटली मैच करता है और BI functional LED headlamps मिल जाते है आपको दोस्तों यह daytime running light मिल जाती है आपको इसमें आपको navigation LCD instrumental cluster मिल जाते है आपको side stand engine cutoff switch मिल जाता है आपको और दोस्तों इसके अंदर light weight जो है वो chassis frame मिल जाते है और दोस्तों 7 step adjustable monoshock absorbers मिल जाते हैं आपको और यह सारे के साथ में आपको wide tires और all I wills भी मिल रहे है जो की बहुत ही अच्छा है इस pricing range के साब से बात की जाए तो अभी भी थोड़ा सब्सक्राइब जाता है अब टूप्टी सीची के सबसे कर देखा जाता है तो पावर सही अगर प्रो और कॉंस की बात की जा रहा है कंफ़रेबल सीट मिल जाती है गुड अच्छी और ब्रेकिंग मिल जाते है डिए डिए डील चैनल एबस के साथ में लो मेंटनेंस है में यामा की जो पावर सब्सक्राइब लो मेंटनेंस होता है तो और उसमें अच्छी मैलेज भी आपको मिल जाती है पिक अ प्रफॉर्मस भी अच्छी मिल जाती है अगर कॉंस की बात की जाए है तो दो सिस्ट गेर जो है जा है जिसके वीशर फॉल ईूटलाईज़ नहीं कर इस engine का and दोस्तो highway पे थोड़ा सा finger pointing है कि इसका performance उतना अच्छा नहीं आ रहा है otherwise youngster के लिए city ride के लिए बहुत ही अच्छी बाइक है look and design और performance के लिए और low maintenance के लिए दोस्तो number 4 पे है बजाज pulser NS200cc BS6 model ने दोस्तों ये भी riders को बहुत जाब पसंदा रही है बिकास ये budget friendly भी है compact भी रहती है और city ride के लिए बहुत जाची रहती है जो इसका pricing पड़ रहा है 1.25 lakhs के आसपास में आपको इसका एक showroom price पड़ जाता है इसका जो engine है 199.5cc के engine मिल जाता है single cylinder SOSC triple spark engine मिल रहा है आपको दोस्तों इसमें top speed जो है 138 km per hour के मिल जाती है mileage 35-40 kmpl के आसपास में आपको मिल रहा है key features को अगर highlight करें तो दोस्तों aggressive street fighter design मिल जाता है जो की compact भी है और handling भी बहुच रहती है city में इसकी powerful engine मिल रहा है fuel engine मिल जाता है आपको इसके अंदर liquid cool engine मिल रहा है striffer frame मिल जाता है जो की body frame है chassis frame है और data analog console मिल रहा है आपको इसके अंदर हलका सा चीजे जो है अगें इसका जो design है उसको लेकर फिंगर पॉंटिंग की जा रही है और दोस्तों हलका सा वाइब्रेशन आपको मिल जाता है और single challenge ABS यह छोटी-छोटी चीजे जो है वही सा फिंगर पॉंटिंग अधरवाइस यह model जो है यंग riders को बहुत पसंदा आता है दो थर्ड नमर पर आता है टीवेस अपाचे आर्टी-अर्ट फोर वी बीए सिक्स मॉडल एंड दोस्तों यह model भी यंग्स्टों को बहुत आपसन है बजट फ्रेंडली बढ़ जाता है इसका जो एक शोरूम प्राइज है 1.25 लाइस के आसपास में बढ़ जाता है सिंगल सिलिंडर एसाइ फोर स्रोक इंजन मिल जाता है तॉप स्पीड जो आपको 128 किलोमेटर पर आवर्स के आसपास मिल जाती है माइलेज 38-40 केम पेल के आसब मिलता है एंड फीचर के अगर बात कि जो फुली फीचर्ट बाइक है च्छोट जाता है स्थालेगड फ्यूकि अब पर आपको को इसमें रेसिंग ग्राफिक मिल जाते है जो फूरे पर आपको जाता है और इसमें racing tune sleeper clutch भी मिल जाता है, radio tire मिल रहा है, barrel exhaust मिल रहा है, double barrel exhaust and full LED headlight मिल जाती है, जो कि अच्छा focus भी देती है, digital console मिल जाता है, आपको इसमें navigation feature मिल जाता है, lean angle mode मिल जाते हैं, दोस्तो smart connectivity मिल जाती है, ये सारे features जो आपको 1.25 lakhs मिल रहा है, जो कि बहुत ही अच्छा ह की बात करें, जो कि important है, अगर प्रोस की बात करें, तो look अच्छा कर जाता है, दोस्तों, acceleration भी अच्छा मिल जाता है, इसमें पेरेली की tats मिल जाते हैं, जो कि आपको अच्छा gripping दे रही है, दोस्तों, slipper clutch मिल रहा है, और stainless steel exhaust मिल रहा है, और दोस्तों, इस segment में pricing range आपको बहुत ही अच्छा मिल रहा है, बट कुछ चीज़ें इसमें कॉंस भी हैं, दोस्तों, अगें, six gear जो है, इसके इंदर missing है, थोड़ा six gear होता तो, पावर को और अच्छा यूटलाइस कर सकते हैं, थोड़ा हाइवे पे जो है, जो performance है, वो थोड़ा सका हमारा है, अधर्वा इसको बहुत ज़्यादा पसंद आता है, दोस्तों, में चीज़ें का प्राइस का प्राइस पर जाता है, जो की अच्छा है, और दोस्तों, की फीचर्स अगराइट रहा हो, जो की important भी है, आप लोगों को जाना, एंद स्टाइलीड स्पोर्टी डिजाइन मिल जाता है, आप लिए दोस्तों, स्लिपर, क्लच मिल रहा है, डिव चैनल, स्टाइबस, स्टाइबस, स्टाइन, इजिन, स्टाइबस, एलेडी, स्टाइल, फैलेड लेगो, आपके लेडिगे, एंस्ट्रूमेट, कलस्टर, मिल रहा है, गेर शिफ्टर के साथ, में गेर के बात करें तो हाइवी पर फोड़ा सा कम है सिटी के लिए बहुत ही अच्छा है लुक और स्टाइल बहुत चाल लगता है और यंग्स्टर्स को इसका स्पोर्टी डिजाइन है वो बहुत ज्यादा पसंद आता है दोस्तों नूबर बन पर है बजाज पल्जर आरेस तुहेंड़ीट इसी बीसिस मोड़ान दोस्तों यह राइडर्स को बहुत ज्यादा पसंद आता है यंग्स्टर्स में यह पॉप्लर बाइक है दोस्तों उनका यूजर वी बहुत अच्छा बढ़ जाता है आपको एकनोमिक 10.5 cc के एंजन आता है सिंगल सिलिंडर ट्रिपल स्पार्ट फॉर वाल इंजन मिल जाता है तो टॉप स्पीड मिल जाती है 141 की है और मालेज जहें 40 kmpl के अफास में आपको दे देती है दोस्तों अगर इसमें की फीचर को हैलेट करो तो दोस्तों फुली फेर डिजाइन मि मिल जाता है लिक्वीड कौन इन्ट मोट स्कोर्टी एक्सार मेरे दोस्तों आपको इसमें प्रोजेक्टर हैं मिल रहा है स्टेल स्पűड्ट इस स्प्लीट्ट स्पुलेट अप सीट मिल जाते हैं इस प्रोस आंटेट ऑम अगर यह नैच् Singapore स्पीचे नेट्वर्क बहुत यचा है, controlling बहुत यचा है, fade design riders को बहुत जादा पसंद आता है, इसका जो aggressive sitting position है, वो भी rider को बहुत पसंद आता है, इसमें cons की बात की जाए है, थोड़ा सा outdated design हलका सा हो चुका है, otherwise riders को तो ऐसा नहीं लगता, sailing तो यह नहीं बोलता कि इसमें कुछ चीज कम है, again इसमे के लिए, या फिर अपने daily riding के लिए, तो इन bikes में से एक bike आप जरू जूज कर सकते हैं, because यह सभी bikes जो है, इंडिया में बहुत जा पॉपुलर भी है, and दोस्तों, demanding में भी चल रहे है, प्रफॉन भी अच्छा देती है, low maintenance भी है, और Indian roads के हिसाफ से बनाए गई है, तो दोस